रूस में गेहूं के दाम कम होने के चलते विदेशी आयातक रूस के गेहूं में अच्छी दिलचस्पी दिखा रहे हैं, जबकि यूरोपीय संघ से निर्यात में कमी आने के कारण भी रूसी गेहूं के पक्ष में माहौल बन रहा है। वैसे काला सागर क्षेत्र के किसान गेहूं के घटते दामों से नाखुश है। जानकारों के अनुसार रूस के 12.5 प्रतिशत प्रोटीन युक्त गेहूं का फ्री ऑन बोर्ड निर्यात ऑफर मूल्य 3 जुलाई से ही 223 डॉलर प्रति टन की सीमा को पार नहीं कर पाया है। जून से अब तक इसमें 14.5 प्रतिशत की गिरावट आ चुकी है। हालांकि इस कमजोर मूल्य से किसान संतुष्ट नहीं है, मगर घटते दामों के चलते रूस को गेहूं के निर्यात में निरंतरता बरकरार रखने में अच्छी सहायता मिल रही है। वहीं तुर्की रूसी गेहूं का एक प्रमुख आयातक देश है, मगर उसने 15 जून से 15 अक्टूबर तक गेहूं के आयात को स्थगित कर दिया है। इससे रूस को अन्य बाजारों पर ध्यान देना पड़ रहा है। उधर यूरोपीय संघ से गेहूं का निर्यात घट रहा है, क्योंकि उसके दो प्रमुख उत्पादक एवं निर्यातक देश फ्रांस तथा जर्मनी में मई से ही मौसम खराब होने के कारण गेहूं का उत्पादन बुरी तरह प्रभावित हुआ है। उपलब्ध आंकड़ों के अनुसार रूस से अगस्त 2024 में गेहूं का निर्यात तेजी से बढ़कर छप्पन लाख टन के नए रिकॉर्ड स्तर पर पहुंच गया, जबकि पिछले साल किसी एक महीने का निर्यात ऊंचे में चौवन लाख टन तक पहुंच सका था। इसके साथ ही रूस से 2024 से 25 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन जुलाई से जून के शुरुआती दो महीनों में चौरानवे लाख टन गेहूं का शानदार निर्यात हो गया, जो गत वर्ष से काफी अधिक है। इसमें से मिस्र को 14 लाख टन, बांग्लादेश एवं तुर्की को तेरह दशमलव छह शून्य लाख टन, अल्जीरिया को चार दशमलव नौ शून्य लाख टन तथा इजरायल को चार दशमलव सात शून्य लाख टन गेहूं का शिपमेंट किया गया। Bureau report, Market Times TV.